हर काम प्लैनिंग से हो ये जरूरी नहीं कुछ काम खुद बाख खुद ही हो जाते हैं अब मुझे ही देख लीजे ना मेरे इंट्रो का पता है और ना मेरा लेकिन व्लॉग चालू है सफर चालू है तो इसी के साथ शुरू करते हैं अपने आयोध्या का सफर और इस सफर में मेरे साथ कौन-कौन है ये मैं आपको आगे ही बताऊंगा पूरे धाई घंटे ट्राइफिक से लड़ते हुए हम पहुंच गए प्रभुश्री रामचंद जी के पवित्र जन्वे स्थान आयोध्या नगरी में और हां जैसे ही आप आयोध्या के अंदर इंट्री करेंगे वैसे ही आपको पहुत सारे बंदे गाइट करने के लिए मि और हमने पैंदैंट्री का जा जाना है पहला सरजू नदी उसके बाद बगवान का राम दरêuाख लिए-चलते हैं तो जैसा कि कहा जाता है सबसे पहला दर्शन सर्जु नदी के तो चलिए सर्जु नदी पे चलते हैं गाड़ी यहां खड़ी कर दी गई है यह हमार साथ यह भी है इसको दिखाए नहीं थे आपको हम लोग हैं सर्जु नदी के पास और यह है सर्जु नदी और यहां पर आप देख रहे हैं जो रंग बिरंगी सीट बोट खड़ी हुई है नाओ खड़ी हुई हैं यह आपको सर्जु नदी की सेर कराएंगी तो हम कहां चूकने वाले हमने भी डील डन की और चड़ गे नाओ पर और हाँ हमारे जैसे हो अगर यानि कि आपको तैरना नहीं आता तलाइ जैकेट जरूर पहनो मैंने कहा तब मैं बताओंगा कि सफर में मेरे साथ कौन-कौन है तो आईए मिलाता हूँ आपको तो सफर में मेरे साथ हैं भाईया और भावी और साथ में दो छोटे-छोटे से बच्चे परी और टुक-टुक तो इंजॉय करते हैं नाओ का सफर कर दोटे जाएम चार टुक सर्जुनदी का लुट्फ उठाने के बाद पंडित्जी से पीछे चुड़ाने के बाद और स्री चेक्रवती महाराद दसरत जी का राजमहल देखते हुए हम आगे निकल पड़ें पहुचे स्री राम की राजगद्दी यहाँ पर जो गायट था उसने हमें क्या बताया वो सुने और यहाँ पर कैमरा अलाओ नहीं था कनक भवन राम दरबार और सीता रसोई को देखने के बाद हम आगे निकल पड़ें हम आपको नहीं दिखा पाए क्योंकि कैमरा अलाओ नहीं था और अब हम जा रहे हैं प्रभुश्री राम चंद्र जी के जन्म इस्थान राम जन्म भूमी तो चलिए चलते हैं और हाँ वहाँ भी जाने से पहले क्या होता है आप देख लो यहाँ पर फोन और सब जमा हो जाएगा लौकर में जमा हो जाएगा फोन सब लौकर में जमा हो जाता है और वो हर इनसान लाईव ही देख सकता है अपनी आखों से रामजन्म भूमी के दर्शन के बाद हम आ गए हनमान गड़ी और यहाँ पर श्री हनमान जी के दर्शन से पहले आप देख सकते हो कितनी आपको सीड़ीय चड़नी है पानी वानी पी कर जाईएगा और यहाँ पर श्री हनमान जी के होते हैं दर्शन यहां पर हनमान जी के दरशन के बाद हम आ जाते हैं नीचे आयोध्या में सभी पुवित्रे स्थानों में दरशन के बाद हम निकल पड़े अपने घर की और लखनाव अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें सब्सक्राइब करें सेयर करें अपने दोस्तों को फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ